अब पता है दोस्तों पनीर बटर मसाला की बात आती है तो इंसान यही सोचता है कि रेस्ट्रों में दो चीजे क्यों है शाही पनीर भी है पनीर बटर मसाला भी है दोनों में कुछ तो फरक हो गए न दोस्तों बिल्कुल फरक है और इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा म और ये जो पनीर बटर मसाला की रेसिपी है ये एकदम instantly बन जाएगी आप आसानी से इसको बना पाओगे और टेस्ट भी एकदम amazing आएगा तो इसको बनाना तो विल्कुल बनता है हेलो दोस्तों मैं हूँ भरत और आपका स्वागत है भरत किचन हिंदी में तो फिर देर किस बात की चलो फिर शुरू करते हैं अब instant पनीर बटर मसाला बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करना कि दो प्याज लेना और उनको एकदम finely chop कर लेना जितना भी fine आप कर सकते हो अचा अगर आप fine नहीं कर सकते तो आप chopper का use कर सकते हो उकाम आपके काफी जल्दी हो जाएगा इसके साथ-साथ मैंने यहाँ पर लगभग 6-7 लसन की कलिया ली है और उनको भी finely chop कर लिया है और again अगर आप यह finely chop नहीं करना चाते तो chopper जिन्दा बात को खायी है gravy का base बनानी के लिए मैंने यहाँ पर 3000 सूखी लाल मिर्चे लिए है डिपेंड करता है कि इतनी spicy है और साथ में यह hybrid वाले टमाटर लिए है दोस्तों गलती से भी इस recipe में देसी टमाटर मत लेना क्योंकि देसी टमाटर क्या करेंगे वो gravy को खटा कर देंगे खटास नहीं चाहिए हमें एक base चाहिए और टमाटर की fruitiness चाहिए बस तो अब क्या करना है आपने कि टमाटर को आप हलक असा चॉप कर लेना mixer grinder में आप यह टमाटर डालना और जो मैंने मिर्चे भिगा के रखी है मैंने इनको भी यहां पर डाल दिया है और एकटम फाइन पेस्ट बना लिया है और अभी अब टमाटर का रंग देखता है काफी देड़ तक आप मिक्सी हो गुमाना ताकि एकदम फाइन पेस्ट बन जाए और अब कलर देखो आप कितना बढ़िया कलर आया ना दोस्तों बस इस स्टेज तक आपने पीषना है और अगर ग्राइंडर में कुछ भी रह जाता है तो पानी डाल कर उसको निकाल जरूर देना मैंने यहाँ पर दही लिया है दही में आप धनिया पाउडर डाल देना ताकि धही फटेना और धनिया पाउडर की कोकिंग भी अच्छे से हो जाए इस रेसिपी को रिचनेस देने के लिए आप यहाँ पर 15 के आसवास काजियों को भिगा कर रखना गरम पानी में दस में थोड़ा सा तेल डालना तेल इसलिए है ताकि मखन जलेना और ऑविसली जो हमें कोकिंग करनी है जादा भुनाई वाली वो तेल में जादा अच्छी होती है बटर मैंने सिर्फ एक फ्लेवर के लिए डाला है अभी फलाल इसमें आप थोड़े से खड़े मसाले डालना म अब यह देखो दालचीनी को देखो कैसे फूल रही है ऐसी इसको गरम तेल में पकाना बहुत जरूरी है ताकि अपना सारा फ्लेवर रिलीस करें यह मसाले फिर आप सबसे पहले यहां पर लैसुन डालना और लैसुन को हलका सा भुनना लगभग 30 सेकंड के लिए और आप खुद ही देखना एक बड़िया सी खुश्बू आएगी उस टाइम पर जैसे ही लैसुन से खुश्बू आने लग जाए और हलका सा रंग आ जाए फिर आप यहां पर प्यास डाल देना जो हमने फाइन दी चॉप करके रखे है और इनको अब आपने थोड़ा अच्छे से यानि कि आपको लगबस तीन-चार मिनट आराम से लग जाएंगे दोस्ते हैं अभी आपको लग रहा हो है कि तेल की कॉंटिटी थोड़ी जादा है लेकिन जब भी रेच्टरा में अनियन टेमाटो मसाला बनता है न तो उसमें तेल की कॉंटिटी हमेशा जादा रखते हैं ताकि प्यास की कुकिंग एकदम प्रॉफेक्ट हो ग्राउननेस जो है वो एकदम एवनली आने चाहिए ऐसा नहीं कि कुछ पिंक रह जाए प्यास और कुछ ब्राउन हो जाए ने ने ऐसा नहीं तो अब यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर अराम से पकाना यह देखो इस को और अधर क्लेसन के पेस्ट को अच्छापन भी दूर हो जाएगा और अब गलर देखना बहुत जादा बढ़िया है बस अब इस स्टेज पर आपने यहाँ पर उजमने टमाटो का पेस्ट बना रखा है वह आपने यहाँ पर डालना है आपको तो पता ही है कि टमाटर पानी गायब नहीं हो जाता जग कर इसको दो तीन मिनट पकने देना अराम से एक्दम दानेदार पेस्ट हो जाना चाहिए दोस्तों तब थोड़ी देर इसको भुनना जरूर अच्छे से चार से पांच मिनट आपको आराम से लग जाएंगे लेकिन इस स्टेज तक आपको पकाना है ये देखो आप कलर देखो आप कितना बड़िया आया है कलर छोड़ो लेकिन अब ये देखो कितना दानेदार हो गया और पहले कितना सारा था और अब कितना रिड्यूस हो चुका है तो चलो अब इसी टाइम पर आप यहाँ पर दह दही डाल देना जो धनिया पाउडर के साथ है उसको आप अच्छे से मिला देना धही को यहाँ पर आपको ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं है अब आपने major जो मेहनत का काम था वो तो करी दिया है धही को आपने तब तक पकाना है बेसिकली जब तक की इस ग्रेवी से तेल अ दोस्तों इस रेस्पी में अच्छा बैलेंस लाने के लिए आप यहाँ पर दही का और काजू के पेस्ट का इस्तमाल जरूर करना नहीं तो वो टेस्ट बिलकुल भी नहीं आएगा यह दोनों चीज़े आप स्किप नहीं कर सकते बस जैसे ही दही से तेल अलग हो जाए आप यहाँ पर काजू का पेस्ट डाल देना और अब आप देखना इस ग्रेवी का रंग इसका टेक्स्चर सब कुछ बदल जाएगा दोस्तों सिर्फ काजू का पेस्ट डालने से यह देखवा आप रंग ही अलग हो गया आप सारी चीज़ अच्छे से मिलाना और इस गास को एक पनीर के क्यूब्स डाल देना पनीर को आपने भुना नहीं है ना कलर लेना है बस मक्षन में हलकासा रोस्ट करना है ताकि यह नरम हो जाएगा आप यहाँ पर कटीवी हरी मिर्चे अद्रक के लच्छे कश्मीरी लाल मिर्च पाउदर और हलकासा हल्दी पाउदर यह यह य लेना और यह सारी कुकिंग दोस्तों मैंने हाई फ्लेम पर करी है और आप ग्रेवी देख सकते हो कितनी बड़िया तरीके से पक चुकी है बस फटा फट से आप इसको ट्रांसफर कर देना ग्रेवी में अरब एंड की चीज़े डाल देते हैं जैसे कि गरम मसाला कसूरी में अधूरी है बही है ग्रेवी और फोड़ी सी चेनी क्योंकि मक्नी ग्रेवी में फोड़ी सी चीनी होती है खटास को बालन्स करने के लिए बहुत काम आएगी इस रेस्पी में आप अच्छे से सारी चीज़ों को मिलाना आप देखो तेल कितना बड़ी तरीके से अलग हो थोड़ा सा पानी डाल देना लगबख एक टप के आसपास और सारी चीज़ों को मिलाकर आप एकदम लो फ्लेम पर पांच मिनिट के लिए अच्छे से पकने देना दोस्तों धखकर ताकि पनीर के अंदर भी फ्लेवर जाए और ये ग्रेवी पूरी रच जाए पांच पनीर के एक मसाले वाली आपने रेस्पी देखनी है यानि कि धाबा स्टाइल पनीर की रेस्पी देखनी है तब ये वीडियो देखना आपको बहुत पसंद आईगी